हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 8 की worksheet no 20, जो कि 28 न-, सितंबर 2021 की worksheet है और आज का विषय है हिन्दी। और इस worksheet में हम समझेंगे यह सबसे कठिन समय नहीं। ये एक कविता है जिसको हम इस worksheet में पढ़ेंगे। तो चलिए इस worksheet को शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, आपकी पाठ्यपुस्तक वसंत के पाठों पर आधारित इन कार्यपत्रकों के माध्यम से आपसे विभिन्न पाठों पर चर्चा की जा रही है। आइए इसी क्रम में आज जया जादवानी रचित यह सबसे कठिन समय नहीं कविता पर चर्चा करते हैं। तो चलिए सबसे पहले तो हम कविता पढ़ेंगे। नहीं, यह सबसे कठिन समय नहीं, अभी भी दबा है चिड़िया की चोंच में तिनका और वह उड़ने की तैयारी में है। अभी भी झरती हुई पत्ती थामने को बैठा है हाथ एक, अभी भी भीड़ है स्टेशन पर, अभी भी एक रेलगाड़ी जाती है गंतव्य तक, जहां कोई कर रहा होगा प्रतीक्षा। अभी भी कहता है कोई किसी को जल्दी आ जाओ कि अब सूरज डूबने का वक्त हो गया। अभी कहा जाता है उस कथा का आखिरी हिस्सा जो बूढ़ी नानी सुना रही सदियों से दुनिया के तमाम बच्चों को। अभी आती है एक बस अंतरिक्ष के पार की दुनिया से, लाएगी बचे हुए लोगों की खबर। नहीं, यह सबसे कठिन समय नहीं है। तो देखिए, एक बहुत ही सुंदर कविता है। इस कविता में कवित्री क्या कहना चाहती हैं, चलिए अब हम वो समझ लेते हैं। कवित्री के अनुसार चाहे आज चारों ओर अविश्वास फैला है, किंतु अभी भी उनके मन में आशा की एक किरण बची है। वह कहती हैं कि यह सबसे बुरा समय नहीं है। हालांकि समय खराब चल रहा है, लेकिन ये सबसे बुरा समय नहीं है, ऐसा कवित्री कहना चाहती हैं। अभी चिड़िया अपना घोंसला बनाने के लिए तिनका बटोर रही है। अभी भी पेड़ से टूटकर गिरने वाली पत्ती को थामने वाला एक हाथ बचा हुआ है। अभी भी स्टेशन पर इंतज़ार करने वाले यात्रियों को अपने सही स्थान पर पहुंचाने के लिए एक ट्रेन आती है। कवित्री कहती हैं कि जब तक कोई किसी का इंतज़ार कर रहा है और कह रहा है कि सूरज डूबने का समय हो गया है, जल्दी आ जाओ, जब तक बूढ़ी नानी दादी की सुनाई कहानियाँ सुनाई जाती रहेंगी कि आसमान में भी एक दुनिया बसती है, तब तक सबसे बुरा समय नहीं आ सकता।
यानी इस कविता में हमने समझ लिया कि कवित्री यही कहना चाह रही हैं कि हो सकता है आपकी ज़िंदगी में थोड़ा ख़राब समय चल रहा हो, पर ये सबसे कठिन समय नहीं है। अभी भी उम्मीद है, आशा की किरण हमें नज़र आ रही है और हम आगे बेहतर कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए कुछ हमें शब्द दे रखे हैं और उनके मतलब समझा रखे हैं। पहला है तिनका, जिसका मतलब होता है लकड़ी का छोटा सा टुकड़ा। उसके बाद है झड़ती, इसका मतलब है गिरना। जैसे लिखा था ना पत्ती झड़ती है, तो झड़ती का मतलब होता है गिरना। फिर सदियों का मतलब होता है पुराने समय से, यानी बहुत लंबे समय से। तमाम मतलब बहुत सारे। गंतव्य मतलब जिस स्थान पर हम जाना चाहते हैं, पहुंचना चाहते हैं, उसे कहते हैं गंतव्य स्थान। उसके बाद है प्रतीक्षा करना, यानी कि किसी का इंतज़ार करना। ठीक है, अब आगे देखते हैं। आशा है आपने इन पंक्तियों के भावार्थ को समझ लिया होगा। आइए इन्हीं पंक्तियों पर आधारित कुछ प्रश्नों के उत्तर खोजते और लिखते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शब्द पक्षी का पर्यायवाची है? तो पक्षी को और क्या कहते हैं? तो पक्षी को हम कहते हैं खग, यानी ऑप्शन का इसका सही उत्तर है। दूसरा प्रश्न है कि निम्न में से डूबता का विलोम शब्द छांटिए। देखो, आना नहीं, उगना बिल्कुल, जाना नहीं, दिखना नहीं। तो डूबता यानी कोई चीज़ डूब रहा है तो उसका विलोम यानी उल्टा शब्द हुआ उगना। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन खा। ठीक है, अब हम देखते हैं इसका तीसरा प्रश्न, जिसमें पूछा है कि चिड़िया ने चोंच में तिनका दबा रखा है, बताइए चिड़िया तिनके का क्या करती होगी? तो हम सब जानते हैं चिड़िया तिनके से घोंसला बनाती है, पर इसका आंसर मैं आपको लिखकर दिखा देती हूँ। तो तीसरे प्रश्न का आप उत्तर लिखेंगे कि चिड़िया तिनके से घोंसला बनाती होगी। ठीक है, अब है चौथा प्रश्न कि बच्चों को उनके घरों में कहानियाँ कौन सुनाता है? तो हम सब जानते हैं हमारे घर में कहानियाँ हमें कौन सुनाता है, या तो दादी या फिर नानी। ठीक है, आ, कविता में ऐसा लिखा हुआ है, इसके अलावा भी और दूसरे लोग हो सकते हैं जो हमें कहानियाँ सुनाते हैं। इसके बाद पांचवा प्रश्न है, जल्दी आ जाओ कि अब सूरज डूबने का वक्त हो गया, पंक्ति से क्या आशय है? चलिए इसका आंसर मैं लिखकर दिखाती हूँ आपको। तो देखिए पांचवें प्रश्न का आप उत्तर लिखेंगे कि इसका आशय है कि शाम हो गई है और अब घर आने का समय हो चुका है। ठीक है, तो ये है पांचवें प्रश्न का उत्तर। इसके बाद एक गतिविधि में हमें ये करना है कि उपयुक्त कविता में आपको कौन सी बात सबसे ज़्यादा अच्छी लगी और क्यों, अनुच्छेद के रूप में अपने विचार लिखिए। तो चलिए मैं वो बता देती हूँ कि मुझे कौन सी सबसे अच्छी बात लगी है, आप अपने अनुसार कोई दूसरी बात भी लिख सकते हैं।
तो देखिए, इसका आंसर मेरे अनुसार ये है कि मुझे सबसे अच्छी यह बात लगी कि चारों ओर अविश्वास होने के बावजूद कवित्री के मन में आशा की एक किरण है, क्योंकि ऊपर सबसे पहली लाइन में ही ये कहा गया है कि बेशक से चारों ओर अविश्वास फैला है, लेकिन फिर भी कवित्री के मन में आशा की एक किरण बची है और यही बात मुझे कवित्री की सबसे ज़्यादा अच्छी लगी। तो बच्चों, ये थी आज की हमारी हिंदी की वर्कशीट। आई होप आपको ये वर्कशीट बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी। हालांकि कविता अपने आप में एक बहुत ही मज़ेदार कविता है, आप पढ़ें, इसका आनंद लें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.